नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि 6 सितंबर के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल और एम्प्लॉयमेंट अपडेट्स के बारे में, जिसमें जो है वो आपके मेन अपडेट्स यहाँ पे रहने वाले हैं। तो यहाँ पे एचपीयू ने बीएड का जो रिवाइज्ड काउंसलिंग शेड्यूल है वो जारी कर दिया है, तो उसके रिगार्डिंग जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ HPU ICDEOL के जो यूजी और PG में जिन भी छात्रों ने रजिस्ट्रेशन करा था, तो Registrationके बाद की क्या Process रहेगी तो उसके बारे में भी जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी ने भी कुछ एक महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन जारी करे हैं, तो उसके बारे में भी जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ एचपीयू के भी कुछ एक महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन के बारे में जो है वो बात करेंगे। साथ में ही नए कर्मचारी चयन आयोग को लेकर जो सनन कमेटी बनी है उसके फार्मूले पे मोहर लग गई है, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेगा। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे सनन कमेटी की बात करें तो सनन कमेटी के फार्मूले पे मोहर, मुख्यमंत्री सुखविंदर को पसंद आया कंप्यूटर बेस्ड का आइडिया, समिति ने सौंपी पहली रिपोर्ट। तो हमीरपुर कर्मचारी चयन आयोग को भंग करने के बाद क्लास थ्री के लिए नई भर्ती एजेंसी बनाने का रास्ता लगभग साफ हो गया है। इसके लिए राज्य सरकार ने रिटायर आईएएस अधिकारी दीपक सनन की अध्यक्षता में कमेटी बनाई थी, जिसकी पहली रिपोर्ट जो है वो आ गई है। दूसरी रिपोर्ट अक्टूबर महीने में आ रही है। इसी कमेटी की पहली रिपोर्ट में हिमाचल में अब ओएमआर की जगह कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की सिफारिश की गई है। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू को सीबीटी का आइडिया पसंद आया है। हमीरपुर में शिक्षा विभाग के एक कार्यक्रम की लॉन्चिंग के दौरान मुख्यमंत्री ने राज्य चयन आयोग के गठन और सीबीटी के माध्यम से परीक्षाएं करवाने का ऐलान भी कर दिया है। हालांकि कमेटी की रिपोर्ट पर अभी तक कार्मिक या विधि विभाग ने आधिकारिक तौर पर अपनी ऑब्जर्वेशन नहीं दी है, लेकिन मुख्यमंत्री के ऐलान के बाद अब लगभग तय माना जा रहा है कि सीबीटी के लिए सारे इंतजाम अब सरकार को करने होंगे। इसके लिए ऑनलाइन एग्जाम होगा और हजारों कंप्यूटरों का भी प्रयोग किया जाएगा। राज्य सरकार के पास अब इतना तामझाम नहीं है, इसलिए इसकी किसी बाहरी एजेंसी को इसमें लिया जा सकता है। कार्मिक विभाग ने औपचारिक तौर पर भारत सरकार की एजेंसी सी डी के वार्ता शुरू कर दी। हालांकि उन्होंने अभी इसमें पर स्टूडेंट आठ सौ रुपये का परीक्षा शुल्क बताया है। कार्मिक विभाग में एक चर्चा ये भी है कि हमीरपुर कर्मचारी चयन आयोग के मुख्यालय में ही गठित होने वाले राज्य चयन आयोग की स्थापना विधानसभा के अधिनियम पारित करने के बजाय कैबिनेट के एक रेजोल्यूशन पारित करने के जरिए होगी। और इसी के साथ जो पेंडिंग रिजल्ट है उन पर भी चर्चा हुई, तो जो भी पेंडिंग रिजल्ट है वो जल्दी ही यहाँ पे जारी जो है वो हो सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका एचपीयू की जो बीएड के लिए काउंसलिंग होनी है ICDEOL की, तो इस काउंसलिंग का जो रिवाइज्ड शेड्यूल है वो जारी हो गया है। तो ICDEOL बीएड की 450 सीटों के लिए काउंसलिंग अब 14 से एचपीयू स्थित ICDEOL भवन में होगी काउंसलिंग। सबसे ज़्यादा 375 सीटें आर्ट स्ट्रीम में। तो एचपीयू के जो यहाँ पे ICDEOL है वहाँ पे 450 सीटों को भरने की प्रक्रिया फिर से शुरू कर दी है। पिछले दिनों बरसात की वजह से इन सीटों के लिए काउंसलिंग स्थगित कर दी थी। सीटों के लिए करीब नौ सौ पचहत्तर अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, जिसमें कुल 450 सीटें जो है वो भरी जाएंगी। इसमें तीन सौ पचास पचहत्तर सीटें जो है वो आर्ट्स की रहेंगी, मेडिकल, नॉन मेडिकल और कॉमर्स में यहाँ पे पच्चीस पच्चीस सीटें जो है वो रहेंगी। काउंसलिंग चौदह सितंबर से शुरू होकर 19 सितंबर तक HPU के जो ICDEOL का भवन है वहाँ पे चलेगी। तो जो भी ICDEOL के स्टूडेंट हैं जिन्होंने भी ICDEOL के थ्रू बीएड के लिए अप्लाई करा है तो वो इस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और काउंसलिंग जो है वो 14 सितंबर से लेके 19 सितंबर तक जो है वो रहेगी। नेक्स्ट अब अगर हम लोग यहाँ पे HPU के जो ICDEOL के UG और PG में जिन भी छात्रों ने रजिस्ट्रेशन करा है अब उनके लिए नेक्स्ट प्रोसेस क्या रहेगी उसके बारे में बात करें तो जैसे उनका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे हो गया है अब उनकी जो है वो यहाँ पे सेमेस्टर फीस या जिन्होंने यहाँ पे ग्रेजुएशन में रजिस्ट्रेशन करवाया है उनकी जो ईयर की फ़ीस है फर्स्ट ईयर की वो यहाँ पे पे होगी और उसके बाद जो है वो उनका RME registration जो है वो होगा। तो अभी जो है वो सेमेस्टर की फ़ीस पे होगी, फिर RME portal open हो जाएगा और वहाँ पे उनको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा RME का और उसके बाद जो है वो जब एग्ज़ाम होंगे तो एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो फिल करना पड़ेगा। तो आपके लिए जो है वो यहाँ पे जो भी ICDEOL के स्टूडेंट है उनके लिए प्रोसेस जो है वो रहेगी। अब नेक्स्ट HP के कुछ एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस की बात करें तो HP ने यहाँ पे कुछ एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो जारी करे हैं। तो यहाँ पे HP ने बीटेक का जो टाइम टेबल है वो जारी कर दिया है। इसी के साथ यहाँ पे college kabaddi women and cross country के लिए जो डेट चेंज हुई है उसके लिए नोटिफिकेशन भी जारी हुआ है। इसी के साथ HPU के लिए जो बीएड की काउंसलिंग होनी है ICDEOL की तो उसका काउंसलिंग शेड्यूल भी यहाँ पे जारी हो गया है। इसी के साथ एमए एजुकेशन के लिए जो काउंसलिंग है उसका भी रिवाइज्ड शेड्यूल यहाँ पे जारी हुआ है। साथ में ही HPU ने जो है वो यहाँ पे यूथ फेस्टिवल के लिए नोटिस भी जारी करा है। इसी के साथ जो यहाँ पे कंप्यूटर साइंस है उनका रिवाइज्ड जो टाइम टेबल है वो भी जारी हुआ है। इसी के साथ BA LLB के लिए जो एडमिशन होनी है मेरिट बेस्ड कोर्सेज की तो उसके रिगार्डिंग भी नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी हुआ है। इसी के साथ office order regarding admission to MSc physics under sports quota, तो MSc physics में जो स्पोर्ट कोटा के अंडर यहाँ पे एडमिशन होनी है उसका नोटिफिकेशन भी जो है वो HPU ने जारी करा है। नेक्स्ट अब अगर हम लोग यहाँ पे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी के कुछ एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस की बात करें तो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी ने भी कुछ एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो है वो यहाँ पे जारी करे हैं। तो यहाँ पे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी ने जो है वो एमएससी बॉटनी के लिए जो काउंसलिंग हो रही है सेकंड राउंड काउंसलिंग, तो उसके रिगार्डिंग भी यहाँ पे नोटिस जारी करा है। इसी के साथ यहाँ पे जो आपका एमबीए प्रोग्राम है उसकी थर्ड मेरिट लिस्ट भी जो है वो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी ने जारी करी है। इसी के साथ एमएससी फिजिक्स की भी यहाँ पे मेरिट लिस्ट जो है वो जारी हुई है। साथ में ही यहाँ पे एमए हिस्ट्री की थर्ड मेरिट लिस्ट भी जो है वो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी ने यहाँ पे जारी करी है। तो यहाँ पे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी ने भी ये कुछ एक जो नोटिफिकेशन है वो जारी करे हैं। तो दोस्तों हमारे आज के कुछ एक अपडेट्स। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें तथा ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।